प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने राज्यों के प्रमुख सचिवों के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए बातचीत की। इस चर्चा में विभिन्न परियोजनाओं के क्रियान्वयन पर विचार विमर्श किया गया। इस दौरान जनता की शिकायतें सुनने के लिए प्रधानमंत्री ने एक नई पहल की और Pragati यानी Pro-Active Governance And Timely Implementation नाम के नए पोर्टल की शुरुआत की, जिससे विभिन्न सरकारी विभागों से संबंधित लोगों की समस्याओं को दूर करने में मदद मिलेगी। देश से भ्रष्टाचार मिटाने में पोर्टल Pragati अहम भूमिका निभा सकता है। मौजूदा पब्लिक वेब इंटरफेस की जगह अब Pragati पोर्टल लेगा। इसके साथ ही प्रधानमंत्री का यह प्रयास केंद्र की योजनाओं को गति देने और समय से उन्हें पूरा करने की दिशा में सार्थक कदम साबित हो सकता है। Pragati पोर्टल के जरिए प्रधानमंत्री जनता की शिकायतें सुनेंगे। नए पोर्टल को अब पहले के मुकाबले और अधिक आसान बना दिया गया है। भ्रष्टाचार के मुद्दे पर गंभीर मोदी सरकार ने भ्रष्टाचार की श्रेणी में अब नौ अन्य प्रकार के भ्रष्टाचारों को शामिल किया गया है। इसकी मदद से संबंधित विभाग में किसी तरह का भ्रष्टाचार हो रहा है, उसे लेकर शिकायत दर्ज की जा सकती है। टेलीकॉम, रेलवे, वित्तीय सेवाओं का विभाग, ऊर्जा मंत्रालय, पेट्रोलियम मंत्रालय, भारी उद्योग मंत्रालय, शहरी विकास मंत्रालय और अन्य मंत्रालयों से जुड़ी शिकायतों को शामिल किया गया है। सरकार की कोशिश ये है कि जनता की शिकायतें सही मंच और सही विभाग तक पहुंचे, ताकि उन शिकायतों के आधार पर उचित कार्रवाई की जा सके। Pragati पोर्टल की मुख्य विशेषताएं हैं। प्रधानमंत्री हर महीने भारत सरकार के सचिवों, राज्यों के प्रमुख सचिवों से वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए परियोजनाओं के क्रियान्वयन पर निगरानी रखेंगे। पोर्टल पर जन शिकायतों, मौजूदा योजनाओं और लंबित पड़े कार्यक्रमों के विवरण संबंधित डेटाबेस से मुद्दों का चयन होगा। अब हर महीने का चौथा बुधवार Pragati डे कहलाएगा। Pragati के तीन मुख्य उद्देश्य हैं: जन शिकायतों का निवारण, कार्यक्रमों और योजनाओं का सही क्रियान्वयन, सूचना तकनीक पर आधारित शिकायत निवारण और निगरानी व्यवस्था इसका मुख्य उद्देश्य है। नई व्यवस्था में अधिकारी तंत्र और तकनीकी सहयोग का खास ध्यान रखा गया है ताकि किसी समस्या को जल्द से जल्द निपटाया जा सके। पीएम मोदी इस बार फिर डिजिटल इंडिया के तहत जन शिकायतों को सुनने के लिए नई पहल कर रहे हैं। आशा है जनता को सरकार से जुड़ने, उनकी शिकायतों के निवारण करने और भ्रष्टाचार पर अंकुश लगाने में अहम रोल अदा करेगा ये पोर्टल। DD News.